एक फरवरी को यानी कि आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 2024 से 25 के लिए बजट पेश करने जा रही हैं। यह अंतरिम बजट है क्योंकि अप्रैल से मई में आम चुनाव होने हैं। वहीं नई सरकार के सत्ता में आने के बाद पूर्ण बजट जुलाई में पेश होने की उम्मीद है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अपने कार्यकाल का छठवां बजट पेश करेंगी। इस बजट में कोई बड़ी घोषणा होने की उम्मीद फिलहाल नहीं जताई गई है। वहीं वित्त मंत्री सीतारमण पहले ही इसे लेकर संकेत दे चुकी हैं। बता दें कि अंतरिम बजट में सरकार के पास मतदाताओं को गलत तरीके से प्रभावित करने वाले किसी भी बड़े पॉलिसी चेंज की अनुमति नहीं होती। हालाँकि संविधान सरकार को अंतरिम बजट में टैक्स रिजीम में बदलाव करने की शक्ति देता है। वहीं 2019 के अंतरिम बजट में भी सरकार ने एटी सेवन ए के तहत इनकम टैक्स रिबेट दी थी। इसे पाँच लाख रुपए तक की सालाना इनकम टैक्स फ्री हो गई।